हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Cruciferae और ब्रासिकेसी फैमिली, जिसे सरसों कुल भी कहा जाता है। आज इस फैमिली का हम Part-2 पढ़ेंगे। पार्ट फर्स्ट के अंतर्गत हमने सरसों कुल के अंतर्गत इसके क्लासिफिकेशन और वेजिटेटिव कैरेक्टर्स को, अ, पढ़ा था। आज के इस लेक्चर में हम Cruciferae फैमिली के रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस का अध्ययन करेंगे। तो हम शुरू करेंगे सबसे पहले क्लासिफिकेशन से। वर्गीकरण, किंगडम प्लांटी जिसमें प्लांट्स आते हैं, division Magnoliophyta, class Dicotyledon, order Parietales, family Brassicaceae, genus Brassica और स्पीशीज कंपेस्ट्रिस। रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर, जब भी हम किसी फैमिली को डिस्क्राइब करते हैं या किसी प्लांट को हम डिस्क्राइब करते हैं तो हमें उस प्लांट के दो कैरेक्टरों को विस्तार से अध्ययन करना पड़ता है। सबसे पहला उसका कैरेक्टर होता है वेजिटेटिव कैरेक्टर, वृद्धि लक्षण, जिसके अंतर्गत जड़, तना, पत्ती आते हैं, जिसे हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था। और दूसरा उसका कैरेक्टर होता है रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर यानी कि जनन लक्षण, जिसके अंतर्गत फ्लावर्स और सीड्स इंक्लूड हैं। तो आज हम रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर को विस्तार से पढ़ेंगे। फर्स्ट पॉइंट आता है इन्फ्लोरेसेंस यानी कि पुष्पक्रम। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानेंगे पुष्पक्रम क्या है। पुष्पावली वृंत पर पुष्पों के लगने का क्रम पुष्पक्रम कहलाता है। इस फैमिली में रेसिम टाइप का पुष्पक्रम पाया जाता है। जनरली पुष्पक्रम मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, ससीमाक्ष पुष्पक्रम और असीमाक्ष। परंतु सरसों प्लांट के अंतर्गत असीमाक्ष पुष्पक्रम पाया जाता है। रेसिमोस टाइप का पुष्पक्रम होता है, जिसका अर्थ होता है कि जब मुख्य अक्ष की वृद्धि असीमित होती है, यानी कि मेन एक्सिस के टॉप पर बड या कली का उपस्थित होती है, तो उसे कहा जाता है असीमाक्ष या रेसिम टाइप का पुष्पक्रम। तथा इसी फैमिली के कुछ मेंबर में कोरिम्ब टाइप का पुष्पक्रम भी देखने को मिलता है, जैसे कैंडी टफ्ट। नेक्स्ट पॉइंट आता है flower. Bisexual, hypogynous, tetramerous, ebracteate, pedicellate, actinomorphic, complete. Flower are yellow in colour with the nectars at the base. जो प्लांट में फ्लावर्स होते हैं वो येलो कलर के होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं यानी कि द्विलिंगी होते हैं, एक ही पुष्प में मेल और फीमेल दोनों ही जनन अंग उपस्थित होते हैं। हाइपोगाइनस का अर्थ होता है कि जब फ्लावर में ओवरी ऊपर की तरफ हो, सुपीरियर हो और उसके नीचे से दूसरे वल्स यानी कि एंड्रोशियम और कैलिक्स करोला निकलते हों तो उसको कहा जाता है हाइपोगाइनस, यानी कि ओवरी की पोजीशन सुपीरियर होती है। टेट्रामेरस फ्लावर का मतलब होता है कि जब फ्लावर में कैलिक्स और करोला की संख्या चार होती है तो उसको टेट्रामेरस फ्लावर कहा जाता है। ई ब्रैक्टिएट यानी कि जब फ्लावर में ब्रैक्ट अनुपस्थित हो तो उसको ई ब्रैक्टिएट कंडीशन कहते हैं। पेडिसिलेट, जो पुष्प का डंठल होता है उसको पेडिसिल कहा जाता है।
एक्टिनोमार्फिक यानी कि त्रिज्या समित, जब फ्लावर को किसी भी तल से काटा जाए और पुष्प दो बराबर भागों में डिवाइड हो जाए तो उसको एक्टिनोमार्फिक या त्रिज्या समित फ्लावर कहा जाता है। कंप्लीट से तात्पर्य यह है कि जब किसी फ्लावर में पुष्प के चारों चक्र यानी कि कैलिक्स, करोला, एंड्रोशियम और गाइनोशियम ये चारों चक्र मौजूद हो तो ऐसा पुष्प कंप्लीट या पूर्ण पुष्प कहलाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे फ्लावर के डिफरेंट पार्ट्स। फ्लावर के चार भाग होते हैं या पुष्प चार चक्रों से मिलकर बना होता है, जिसमें पुष्प का पहला चक्र कैलिक्स है, जिसकी एक इकाई सेपल कहलाती है। इस फ्लावर इस प्लांट के अंतर्गत यदि हम सेपल्स देखें तो फोर सेपल्स होते हैं, चार सेपल्स पाए जाते हैं। पॉलीसेपलस कंडीशन होती है, यानी कि चारों सेपल्स स्वतंत्र होते हैं, जुड़े हुए नहीं होते। एग्रीगेट इन टू वर्ल्स, चारों पेटल्स दो चक्र में जमे होते हैं, दो बाहर के चक्र में प्रेजेंट होते हैं और दो अंदर के चक्र में। इसमें इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन पाया जाता है। सेकंड कोरोला, यह पुष्प का दूसरा चक्र होता है। यहाँ आपको यह जानना भी जरूरी है कि कैलिक्स और कोरोला फ्लावर के एसेसरी पार्ट्स होते हैं, सहायक भाग होते हैं जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का प्रोटेक्शन करते हैं। कोरोला की एक इकाई पेटल्स कहलाती है। ब्रेसिकेसी में या सरसों के प्लांट में पेटल्स की संख्या फोर होती है। पॉलीपेटलस होते हैं, यानी कि चारों पेटल्स स्वतंत्र होते हैं, येलो कलर के होते हैं और वॉल्वेट एस्टिवेशन पाया जाता है। वॉल्वेट एस्टिवेशन का मतलब होता है, इसको कहा जाता है कोर स्पर्शी, यानी कि जब नंबर ऑफ पेटल्स कितने हों, फोर हों, चार पेटल्स हों, चारों ही पेटल्स के जो किनारे हैं वो एक दूसरे के आमने सामने मौजूद हों, लेकिन एक दूसरे को ओवरलैप ना करें। तो यहाँ आप देख सकते हैं नंबर ऑफ पेटल्स फोर हैं, वन, वन, टू, थ्री और फोर पेटल्स हैं। चारों ही पेटल्स में देखें तो हम ये जो फर्स्ट पेटल्स है, फर्स्ट पेटल का अग्र किनारा और पश्च किनारा दिखाई दे रहे हैं। सेकंड पेटल का हम देख सकते हैं कि जो अग्र किनारा है वह फर्स्ट पेटल के पश्च किनारे के सामने है। तो इस प्रकार का जो अरेंजमेंट होता है कि हर पेटल्स के जो पश्च किनारे होते हैं वह नए पेटल्स के या अगले पेटल्स के अग्र किनारे के सामने मौजूद हों, तो इसको कहा जाता है वॉल्वेट एस्टिवेशन। यहाँ पर ओवरलैप कंडीशन नहीं होती। ओवरलैप इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं कि यदि फर्स्ट पेटल इस तरह से अरेंज्ड है और फिर सेकंड पेटल है, यानी कि फर्स्ट पेटल का पश्च किनारा सेकंड पेटल के अग्र किनारे द्वारा ढका जा रहा है, तो ये ये ओवरलैपिंग कंडीशन होती है, किंतु वॉल्वेट एस्टिवेशन में ऐसा नहीं होता। साथ ही हम एक और कैरेक्टर देख सकते हैं, क्रूसीफॉर्म कोरोला। क्रूसीफॉर्म कोरोला इस फैमिली का सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होता है, जिसके कारण ही इस फैमिली को Cruciferae नाम दिया गया है, क्योंकि इसमें जो कोरोला होते हैं वह क्रॉस लाइक अरेंज होते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ ये क्रॉस रूप में चारों कोरोला अरेंज्ड होते हैं, इसलिए इसे कहा जाता है क्रूसीफॉर्म कोरोला।
नेक्स्ट हम आते हैं एंड्रोशियम। यह फ्लावर का तीसरा चक्र होता है जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को प्रदर्शित करता है। इसकी एक इकाई स्टेमन कहलाती है। इस फ्लावर में सिक्स स्टेमन्स होते हैं, टेट्राडायनेमस कंडीशन होती है, चतुर्दीर्घी अवस्था होती है। इट मीन्स कि नंबर ऑफ स्टेमन सिक्स होते हैं। सिक्स स्टेमन टू वल्स में अरेंज होते हैं, दो चक्र में जमे होते हैं, जिसमें बाहर के चक्र में दो स्टेमन होते हैं जो छोटे होते हैं तथा अंदर के चक्र में मौजूद चार स्टेमन्स बड़े होते हैं। ऐसी कंडीशन टेट्राडायनेमस कहलाती है। बेसिफिक्स्ड यानी कि जो एंथर होता है, एंथर के बेस से यदि फिलामेंट जुड़ा हुआ होता है तो उसे बेसिफिक्स्ड कंडीशन कहा जाता है। डायथिकस मतलब द्विपालित, दो लोब मौजूद होते हैं एंथर में तो उसे डायथिकस कंडीशन कहते हैं। इस फैमिली के कुछ मेंबर में स्टेमन की संख्या छः से अधिक होती है, जैसे लेपिडियम में स्टेमन्स की संख्या सिक्सटीन होती है, सोलह स्टेमन्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे हम आते हैं गाइनोशियम। गाइनोशियम फ्लावर का अंतिम चक्र होता है जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को इंडिकेट करता है। इसकी एक इकाई कार्पल कहलाती है। यदि हम कार्पल को देखें तो कार्पल तीन भागों से मिलकर बना होता है, जिसमें उसका फर्स्ट भाग होता है स्टिग्मा जो सबसे टॉप पे होता है, फिर उसके नीचे होती है स्टाइल और नीचे का फूला हुआ भाग कहलाता है ओवरी। तो एक कार्पल के तीन भाग होते हैं। ये ऊपर का जो भाग दिखाई दे रहा है ये स्टिग्मा होता है, ये नीचे का ट्यूबुलर पार्ट स्टाइल कहलाता है और ये लास्ट का बेसल पार्ट जो होता है वो ओवरी को दर्शाता है। तो स्टिग्मा, स्टाइल्स और ओवरी से मिलकर कार्पल बना होता है। सरसों के फ्लावर में ओवरी बाइकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर होती है। दो कार्पल पाए जाते हैं, दोनों ही कार्पल जुड़े हुए होते हैं और साथ ही इसमें प्लेसेंटेशन पेराइटल होता है। पेराइटल प्लेसेंटेशन का अर्थ होता है भित्तीय बीजांडन्यास, यानी कि यदि हम देखें तो जो ओवरी का जो मार्जिन, ओवरी का जो भित्ति होती है, ओवरी की भित्ति से यदि प्लेसेंटा लगा होता है तो उसको कहा जाता है भित्तीय बीजांडन्यास। इस तरह से ओवरी की भित्ति से जब प्लेसेंटा लगा हुआ होता है तो उसको कहा जाता है पेराइटल प्लेसेंटेशन। ओवरी यूनिलॉक्यूलर होती है but become bilocular due to formation of false septum. Previous condition में या स्टार्टिंग की कंडीशन में ओवरी एक कोष्ठी होती है, लेकिन बाद में फॉल्स सेप्टम बनने के कारण यह द्विकोष्ठी दिखाई देती है। नेक्स्ट फ्रूट्स, फल। इस प्लांट का फ्रूट सिलिकुआ या सिलिकुला टाइप का होता है। सिलिक्यूआ टाइप का जो फ्रूट्स होता है उसकी लेंथ अधिक होती है, लंबाई अधिक होती है, जबकि सिलिक्यूला फल की लंबाई और चौड़ाई लगभग बराबर होती है। अपवाद स्वरूप कुछ पौधों में फल नट जैसे क्रॉम्बी में या एकिन की तरह के फल एसाइटिस में देखने को मिलते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट आता है सीड यानी कि बीज। बीज भ्रूण पोष रहित यानी कि नॉन एंडोस्पर्मिक होता है एवं बड़े भ्रूण युक्त होता है। तो जो इस फैमिली का जो सीड है वह सिलिक्युआ है और सॉरी नॉन एंडोस्पर्मिक होता है और फल जो होता है वह सिलिक्यूला टाइप का पाया जाता है। यह भी आपको याद रखने वाला पॉइंट है। आगे हम यहाँ देखते हैं, इस चित्र में आप देख सकते हैं कि पूरी जो सरसों है, सरसों प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स को यहाँ दर्शाया गया है। सबसे पहला डायग्राम आप देखेंगे तो ये पूरा सरसों का ट्विग दिखाई दे रही है, सरसों का प्लांट है जिसमें लीफ है, फ्लावर है, आप इन्फ्लोरेसेंस देख सकते हैं, रेसिम टाइप का इन्फ्लोरेसेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है। पॉड लाइक इसका जो फल होता है, यहाँ आप देख सकते हैं ये इसकी फ्लावर है, सॉरी ये यहाँ फ्लावर का एलएस देख सकते हैं, ये पुष्प का एलएस है जिसमें क्रॉस लाइक कोरोला प्रेजेंट है, कोरोला क्रॉस रूपी प्रेजेंट है। यहाँ आप एक और चीज़ देख सकते हैं कि जो कोरोला होता है वो दो भागों में बटा होता है। कोरोला का जो स्ट्रक्चर होता है वो टू पार्ट्स में डिवाइड होता है। नीचे का जो नेरो पार्ट होता है, सकरा भाग होता है, वह लिम्ब कहलाता है, सॉरी निचला हिस्सा जो होता है वह क्लॉ कहलाता है और ऊपर का जो ये चौड़ा रीजन दिखाई दे रहा है आपको, इसको कहा जाता है लिम्ब। तो जो पेटल्स होते हैं वो क्लॉ और लिम्ब में डिवाइड होते हैं। फिर हम देख सकते हैं यहाँ पर ये फ्रूट का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये फल है, ये फ्लावर का एलएस पूरी तरह से आप देख सकते हैं जिसमें बीच में गाइनोशियम दिखाई दे रहा है, एंड्रोशियम भी अरेंज्ड है। यहाँ टेट्राडायनामस कंडीशन आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं इस चित्र में। टेट्राडायनामस है कि बाहर के चक्र में दो स्टेमन्स छोटे हैं और अंदर के चक्र में चार स्टेमन्स बड़े दिखाई दे रहे हैं। तो इस प्रकार से सरसों प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स को यहाँ पर दर्शाया गया है। नेक्स्ट हम यहाँ पर इसका फ्लोरल फार्मूला पढ़ते हैं कि फ्लोरल पूरी हमने फैमिली को इसको इस प्लांट को डिस्क्राइब किया तो इसके हिसाब से हम इसका फ्लोरल फार्मूला बनाएंगे कि सबसे पहले हम ये देखेंगे कि फ्लावर एक्टिनोमार्फिक है, एक्टिनोमार्फिक है या जाइगोमार्फिक है। तो फ्लावर हमने देखा कि एक्टिनोमार्फिक होता है जिसका साइन इस तरह का होता है। फिर फ्लावर द्विलिंगी है यानी कि पुष्प पर दोनों ही चक्र मौजूद है, नर जनन अंग और मादा जनन अंग, तो यह द्विलिंगी फ्लावर हुआ। इसके बाद हम देख सकते हैं, इसके बाद हम देखेंगे कैलिक्स जो कि पुष्प का पहला चक्र होता है। नंबर ऑफ सेपल्स हैं फोर, जो टू प्लस टू के अरेंजमेंट में लगे हुए हैं, दो बाहर के चक्र में और दो अंदर के चक्र में होते हैं। नेक्स्ट कोरोला, चूँकि इसमें कोरोला में पेटल्स की संख्या फोर है तो फोर पेटल्स हैं और किस तरह से अरेंज्ड है, क्रॉस लाइक क्रॉस रूपी पेटल्स मौजूद होते हैं क्रूसीफॉर्म कोरोला में।
नेक्स्ट पुष्प का तीसरा चक्र जिसे एंड्रोशियम कहा जाता है, तो नंबर ऑफ स्टेमन सिक्स होते हैं जो टू प्लस फोर के रूप में अरेंज्ड है और पॉलीएडल्फस कंडीशन है, स्वतंत्र हैं, सभी स्टेमन स्वतंत्र हैं। नेक्स्ट आता है गाइनोशियम, यह पुष्प का चौथा चक्र है जिसमें ओवरी की पोजीशन होती है बाइकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी। तो यह यह फ्लोरल फार्मूला हुआ सरसों प्लांट का, जिसमें फिर से मैं आपको बता देती हूँ, यह एक्टिनोमार्फिक कंडीशन होती है। यहाँ सेकंड में हम देखेंगे द्विलिंगी पुष्प। नेक्स्ट कैलिक्स की सेपल्स की संख्या फोर टू प्लस टू के रूप में अरेंज होते हैं। कोरोला क्रूसीफॉर्म होता है, क्रॉस लाइक होता है। Tetradynamous condition two plus four के रूप में आप देख सकते हैं और यहाँ बाइकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी दिखाई दे रही है। इसके बाद अगला बिंदु हम देखेंगे, यहाँ आप देख सकते हैं इसमें फ्लोरल फार्मूला यहाँ बताया गया है और ये फ्लोरल डायग्राम है। फ्लोरल डायग्राम में यहाँ मदर एक्सिस है, मुख्य अक्ष के नीचे आप जो सेपल्स देखेंगे वो एक बाहर के चक्र में दोनों सेपल्स बाहर की तरफ ही रहेंगे, दो दो सेपल्स बाहर की तरफ हैं और दो सेपल्स अंदर की तरफ हैं, इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन शो करते हैं। नेक्स्ट हम सेकंड चक्र देखते हैं पुष्प का, जिसको कहा जाता है कोरोला। आप देख सकते हैं चार कोरोला कैलिक्स के बाद अंदर के चक्र में अरेंज्ड है जो क्रॉस लाइक मौजूद हैं। फिर पुष्प का तीसरा चक्र जिसे स्टेमन कहा जाता है, एंड्रोशियम कहा जाता है। यहाँ आप देखेंगे कि फोर स्टेमन्स अंदर के चक्र में मौजूद हैं, ये चार स्टेमन्स और दो स्टेमन्स बाहर के चक्र में है। ये दो स्टेमन्स बाहर दिखाई दे रहे हैं और सबसे अंदर ओवरी की पोजीशन है जो बाइकार्पेलरी सिनकार्पस होती है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर ये फ्लोरल फ्लोरल डायग्राम को हम समझ सकते हैं। आपको यहाँ समझ में आ गया होगा कि फ्लोरल डायग्राम किस तरह से बनाया जाएगा। यदि पूरी फैमिली समझ में आती है, एक एक पॉइंट समझ में आता है तो फ्लोरल डायग्राम हम बना सकते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस यानी कि आर्थिक महत्व। इस फैमिली की क्या आर्थिक महत्व है, तो फर्स्ट इसमें पॉइंट आता है वेजिटेबल यील्डिंग प्लांट, सब्जी देने वाले पौधे। इस फैमिली के कई सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जो जिनसे हम सब्जी प्राप्त करते हैं, जैसे जैसे मूली जिसका बॉटनिकल नेम होता है रेफेनस सटाइवस। इसके रूपांतरित मूसला जड़ को सब्जी के रूप में खाया जाता है। मतलब मूली जो होती है एक रूपांतरित जड़ होती है। इसकी पत्ती में आयरन की मात्रा ज़्यादा होती है जिसे सब्जी के रूप में प्रयोग में लेते हैं। शलजम जिसको टर्निप कहा जाता है, जिसका बॉटनिकल नेम होता है ब्रेसिका रेपा, यह भी खाने के काम में लाया जाता है। यह भी मॉडिफाइड रूट होती रूट होती है। इसके बाद हम देख सकते हैं जैसे बंद गोभी या पत्ता गोभी होती है, कैबेज, जिसे ब्रेसिका ओलोरेशिया या ब्रेसिका कैपिटिटा भी कहा जाता है, यह भी खाने के काम में लाई जाती है, सब्जी में प्रयोग में लाई जाती है। फूल गोभी, गांठ गोभी, बटन गोभी, ये सभी ऐसे प्लांट हैं इस फैमिली के जिनसे हमें सब्जियां प्राप्त होती हैं। फिर इसके बाद हम आते हैं ऑयल यील्डिंग प्लांट्स, यानी कि ऐसे पौधे जिनसे हमें तेल प्राप्त होता है, वेजिटेबल ऑयल्स प्राप्त होता है। उनमें हम देखते हैं जैसे पीली सरसों जिसका बॉटनिकल नेम है ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, फिर तोराई जिसका नाम है बॉटनिकल नेम है ब्रेसिका तोरिया, सफ़ेद सरसों जिसे ब्रेसिका अल्बा कहा जाता है, राई जिसे ब्रेसिका जंक्शिया कहा जाता है, साथ ही एक और होता है प्लांट काली राई जिसे ब्रेसिका नाइग्रा कहा जाता है। ये सभी ऐसे प्लांट हैं जिनसे तेल प्राप्त होता है तथा तेल निकालने के बाद जो खली बच जाती है उसे जानवरों को या पशुओं को भोजन के रूप में या चारे के रूप में खिलाया जाता है। नेक्स्ट आर्थिक महत्व में हम देखते हैं अगला पॉइंट ऑर्नामेंटल प्लांट्स यानी कि सजावटी पौधे। सजावटी पौधों में कुछ नाम इंपॉर्टेंट है, जैसे आईबेरी समारा जिसे चांदनी कहा जाता है, कैंडी टफ्ट। दूसरा है मैथियोला इनकेना। नेक्स्ट है कियरेंथस कारकाई, इसे वॉल फ्लावर भी कहा जाता है। ये सभी पौधे गार्डन की शोभा बढ़ाते हैं और गार्डन में लगाए जाते हैं, इसलिए इन्हें ऑर्नामेंटल प्लांट्स कहा जाता है। अगला आता है मेडिसिनल प्लांट यानी कि औषधि देने वाले पौधे। इस फैमिली के कई प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनसे हमें औषधियाँ प्राप्त होती है और कई रोगों का उपचार करने में ये काम में लाए जाते हैं, जैसे लेपिडियम सटाइवम। हलीम पौधों का उपयोग दमा, कफ एवं खून बवासीर के उपचार में किया जाता है। कैप्सेला प्लांट का उपयोग ड्राप्सी एवं दूसरे और दूसरे रोगों के उपचार हेतु इसको प्रयोग में लाया जाता है। नॉस्टर्शियम इंडिकम ऐसा प्लांट होता है जिसके बीज रेचक के लिए काम में लाए जाते हैं, इसका उपयोग दमा के इलाज में भी किया जाता है। नॉस्टर्शियम ऑफिसिनेल दूसरा प्लांट है, नॉस्टर्शियम की दूसरी स्पीशीज़ है ऑफिसिनेल। इसका उपयोग सीने में दर्द होने पर किया जाता है तथा भूख में वृद्धि के लिए भी इसको उपयोग में लाया जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने जो ब्रासिकेसी या सरसों कुल है इसके हमने रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर और इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस को विस्तार से पढ़ा। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ के नाम हैं, जैसे ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस जिसे मस्टर्ड कहा जाता है, ब्रेसिका नेपिस टर्निप कहलाती है, ब्रेसिका ओलोरेशिया कैबेज है, रेफेनस सटाइवस रेडिश होता है, आईबेरी समारा कैंडी टफ्ट। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो ये फैमिली है बहुत इंपॉर्टेंट फैमिली है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और इसको आप, मुझे लगता है आपको यह समझ में आ गई होगी। Thank you.